Kids, this is a question. A man buys five dozen eggs at rupees thirty six per dozen. तो कॉस्ट प्राइस मतलब किसी आदमी ने फाइव डजन एग्स बेचे हैं, सॉरी खरीदे हैं। तो फाइव डजन हमको पता होना चाहिए कि फाइव डजन में कितने यू, कितने पीस होते हैं, कितने यूनिट्स होती हैं। तो फाइव डजन मतलब five into twelve that is sixty, ठीक है। तो फाइव डजन एग मतलब sixty eggs, five dozen eggs मतलब सिक्सटी एग्स उसने खरीदे हैं। तो कॉस्ट प्राइस क्या चल रही है? कॉस्ट प्राइस चल रही है फाइव डजन एग्स खरीदे हैं at rupees thirty six per dozen. एक डजन की कॉस्ट कितनी है? थर्टी सिक्स। तो cost price of one dozen is given, पर दिया हुआ है per dozen, that is one dozen. Cost price of one dozen is equal to rupees thirty six. और खरीदा कित-, कितना है उसने? C P of five dozen, उसने पाँच डजन खरीदे। तो it will be rupees thirty six into five, that is rupees one hundred eighty. एक वन हंड्रेड एटी रुपीज़ का उसने एग खरीदा है, ठीक है। अब क्या हुआ, उसमें से सिक्सटी में से five percent of sixty eggs क्या हो गए, ब्रोक, ब्रेक हो गए, ब्रोकन एग्स हो गए, ठीक है। हम लोग को पता, अब इसमें फाइव परसेंट दे रहा है तो हमको पता होना चाहिए कि कितने एग टूटे हैं, दो, तीन, चार, पाँच, कितने। तो that value we will have to find out. तो फाइव परसेंट ऑफ सिक्सटी मतलब five upon hundred into sixty, zero, zero and three. तो थ्री एक्स, कितने एक्स थे हमारे पास टोटल? सिक्सटी एक्स थे। सिक्सटी एक्स में से हमारे थ्री एक्स ब्रेक हो गए, खराब हो गए, ठीक है। तो हमारे पास फ्रेश एग्स कितने बचे हैं? Sixty minus three that is fifty seven eggs हमारे पास बचे हैं। अब इन फिफ्टी सेवन का क्या कर रहे हैं, he sold the remaining eggs for rupees forty eight per dozen. अब हमारे पास सेलिंग प्राइस कि, कितने की, वन डजन की सेलिंग प्राइस कितनी है हमारे पास, फोर्टी एट है, ठीक है। और हमको निकालना है कि फिफ्टी सेवन एक्स, तो हमको फिफ्टी सेवन डजन में नहीं पता कि कितना होता है, तो हम क्या करेंगे, selling price of one dozen मतलब क्या, ट्वेल्व हो गया। वन डजन एक्स अगर हम यहाँ निकले हैं तो यहाँ पे ट्वेल्व एक्स हो गया, इज इक्वल टू कितना हो गया, फोर्टी एट। वन डजन का कॉस्ट कितना है, फोर्टी एट, मतलब ट्वेल्व एक्स का कॉस्ट हमको कितना हो रहा है, एक डजन में बारह अंडे, तो बारह अंडे हमको कितने के मिल रहे हैं, फोर्टी एट के। तो S P of one egg कितने का हो जाएगा, वन एग हो जाएगा forty eight upon twelve, that is rupees four. Rupees four का हमको वन एग आ रहा है और हमको सेल कितने एग्स करने हैं, फिफ्टी सेवन। तो selling price of fifty seven eggs is equal to rupees four into fifty seven, so it will be two two eight, ठीक है। तो फिफ्टी सेवन एक्स का सेलिंग प्राइस कितना हो गया, टू ट्वेंटी एट। लेके कितने में आए थे, वन हंड्रेड एटी में, और सेल कितने में हो गया, टू ट्वेंटी एट में। तो यहाँ पर सेलिंग प्राइस क्या हो गया, selling price is greater than cost price, therefore profit. Profit कैसे निकालेंगे हम लोग, Selling price minus cost price that is 228 minus 180 and rupees 48 is the answer. ये इतने का प्रॉफिट हुआ है। प्रॉफिट परसेंट निकालना होगा तो profit upon C P into hundred कर देंगे तो प्रॉफिट परसेंट निकल आएगा, ठीक है। इसमें हम लोग को केवल एक चीज़ ध्यान रखनी है कि ब्रोकन एग्स की वैल्यू हमको पहले पता करनी है क्योंकि परसेंट में दिया है। अगर सीधे बोल देता कि थ्री एक्स हमारे पास खराब निकल गए तो हम उसको सिक्सटी में से डायरेक्ट माइनस करते। यहाँ पे परसेंट फॉर्म में दिया हुआ तो हमने पहले वो कैलकुलेशन की कि कितने एक्चुअल में अंडे खराब हो गए, उनको हमने फ्रेश एग्स में से जो हमारे पास टोटल नंबर ऑफ एग्स थे उसमें से माइनस किया। फिर हमने वन डजन का, क्योंकि हमको फिफ्टी सेवन हम इसमें डायरेक्ट डजन में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे थे, we can convert half dozen और something some value will come, मगर हमको एग्जैक्ट डजन नहीं समझ में आ रहा था, तो हमने वन डजन का कॉस्ट लिया, फिर वन एग का कॉस्ट लिया, ठीक है। वन एग की हेल्प से हमने फिफ्टी सेवन का सेलिंग प्राइस ले लिया कितने में जा रहा है, और उसके बाद हमने फॉर्मूले से प्रॉफिट निकाल लिया।